नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। देश भर में लोकसभा चुनाव खत्म हुए दो हफ्तों से ऊपर का वक्त बीत चुका है, लेकिन जब 4 जून को परिणाम सामने आए तो अब की बार भारतीय जनता पार्टी को बीते दो आम चुनावों की तुलना में बड़ा झटका लगा और बीजेपी महज 240 पर सिमट करके रह गई, जिसमें बड़ा झटका कांग्रेस ने सहयोगी दलों के साथ मिलकर दिया और इंडिया गठबंधन 234 सीटों पर जीत दर्ज करने में कामयाब रहा। लेकिन इस सब के बाद अब ईवीएम को लेकर फिर से बवाल खड़ा हो गया है। दरअसल टेस्ला कंपनी के मालिक एलोन मस्क ने एक ट्वीट करते हुए ईवीएम को लेकर लिखा कि ईवीएम एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जिससे आसानी से इंसानों या एआई के द्वारा हैक किया जा सकता है, इसे चुनावी प्रक्रिया से हटा देना चाहिए। बस फिर क्या था, एलोन मस्क के इस ट्वीट को आगे दोबारा से रिपोस्ट करते हुए राहुल गांधी और अखिलेश यादव जैसे तमाम बड़े दिग्गज चेहरों ने अपनी प्रतिक्रिया रखी। लेकिन राहुल गांधी ने जिस तरह से इस पर अपनी प्रतिक्रिया रखी तो अब उस पर JDU कोटे से यहां पर कई बड़े चेहरों ने पलटवार किया है। JDU के प्रवक्ता नीरज कुमार ने पलटवार करते हुए कहा कि अगर राहुल गांधी को ईवीएम की विश्वसनीयता पर भरोसा नहीं है तो उन्हें अब तुरंत ही अपनी संसद की सदस्यता से इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि इसी ही ईवीएम के जरिए उन्हें वायनाड और रायबरेली से सांसद चुना गया है। इतना ही नहीं, JDU कोटे से केंद्रीय राज्य मंत्री और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के बेटे रामनाथ ठाकुर ने भी मीडिया कर्मियों के द्वारा जब सवाल राहुल गांधी के बयान पर किया तो कहते नजर आए कि राहुल गांधी को तो निश्चित तौर पर इस्तीफा सबसे पहले देना चाहिए, क्योंकि जब वो ईवीएम की विश्वसनीयता पर सवाल उठा रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं उनको मिले वोट बैंक पर भी सवाल उठा रही हैं जो वायनाड और रायबरेली के लोगों ने अपना सांसद चुनने के लिए उन्हें दिया था। बता दें कि ये पहला मौका नहीं है जब विपक्ष के द्वारा ईवीएम पर सवाल उठाए गए हों, लेकिन चुनावी परिणाम जिस प्रकार से अब की बार सामने आए, खासतौर पर जो झटका बीजेपी को इन चुनावों में लगा है उसके बाद भी विपक्ष ने जिस तरीके से ईवीएम को मुद्दा बनाया है ये वाकई में चौंका देने वाला लगता है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9।